लास्ट क्लास में हमने कुछ JavaScript के टॉपिक देखे थे, आज हम उसको कंटिन्यू करेंगे आगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है If else statement. ठीक है, If else statement से हम अपना स्टार्ट लेंगे। तो अ, अगर आपने सी प्लस प्लस पढ़ी है ना तो आपको आइडिया होगा, उसमें भी आपने If else statement का पढ़ा होगा, यूज़ किया होगा। सेम वैसे ही इधर भी If else statement होती है, कुछ भी डिफरेंस नहीं होता, बिल्कुल सेम एज इट इज़ होती है। इसलिए जस्ट हम गो थ्रू करेंगे, काफ़ी लोगों को आइडिया होगा। अगर फिर भी किसी को आइडिया नहीं है, बिगनर लेवल पे हैं तो तो भी उनको इजीली अंडरस्टैंडेबल चीज़ें होंगी, क्योंकि इतनी मुश्किल चीज़ है नहीं। ठीक है, if else statement basically conditional statements है। आपके पास डिफरेंट कंडीशन के लिए जो है, जब जो भी कंडीशन ट्रू होती है तो अंदर की स्टेटमेंट प्रिंट हो जाती है। मतलब कुछ इस फॉर्मेट में इफ़ की स्टेटमेंट होती है, यहाँ पर हम अपनी कोई भी कंडीशन लिखते हैं। ठीक है, यहाँ पर हम अपनी कोई कंडीशन लिखेंगे, अगर ये कंडीशन होती है ट्रू तो अंदर की जो स्टेटमेंट होगी वो प्रिंट हो जाएगी। ठीक है, अगर ये स्टेटमेंट कंडीशन ट्रू हुई तो अंदर की स्टेटमेंट प्रिंट हो जाएगी, ये इफ स्टेटमेंट है। ठीक है, और अगर ये हमारी स्टेटमेंट फर्ज करते हैं, ये वाली कंडीशन जो है वो गलत हो जाती है, तो फिर हम यहाँ पर एक और कंडीशन एक और लगाते हैं एल्स, तो फिर हमारा जो एल्स है ना ये चल जाता है। ठीक है, इसके अंदर जो स्टेटमेंट होती है वो प्रिंट हो जाती है। ये बिल्कुल वैसे है जैसे मैं अगर कहूँ कि अगर ये बात सच है तो ऐसा कर दो, अगर ये बात सच नहीं है तो फिर ऐसा कर दो। <clears throat> ठीक है, अब यहाँ पर मैं क्या लिखता हूँ, लाइक मैं यहाँ पर कंडीशन में लिखता हूँ, ऊपर मैं एक वेरिएबल ले लेता हूँ, लेट x equal to ten ले लेता हूँ। ठीक है, ये मैं ले लेता हूँ नाइन। ठीक है, अब मैं यहाँ पर कंडीशन लगाता हूँ कि अगर जो x है उसकी वैल्यू लेस देन टेन है तो यहाँ पर अपने स्टेटमेंट जो है मैं कुछ भी प्रिंट करवा लेता हूँ। लाइक मैं कंसोल के अंदर अगर प्रिंट करवा लूँ कि अगर ये मेरी कंडीशन ट्रू होती है, लाइक x की वैल्यू नाइन है ना, तो कंडीशन सबसे पहले चेक करेगा कि क्या x की वैल्यू दस से छोटी है, बिल्कुल छोटी है, तो कंसोल डॉट लॉग में प्रिंट करवा दो कि value is less than ten. ठीक है, और इसी तरह से अगर लेट्स सपोज वैल्यू मेरी दस से बड़ी है, लाइक मैंने ऊपर कंडीशन लगाई हुई है ना यहाँ पर कि x से वैल्यू दस, x की जो वैल्यू है वो दस से छोटी है, अगर मेरी वैल्यू x से बड़ी है तो फिर क्या करो, फिर ये, ये वाली एल्स की स्टेटमेंट प्रिंट होगी। ठीक है, तो यहाँ पर मैं प्रिंट कर देता हूँ value is greater than ten. ठीक है, अब मेरी देखो x की वैल्यू क्या है, नाइन है, तो सबसे पहले कंडीशन चेक होगी कि क्या x की वैल्यू दस से छोटी है, बिल्कुल छोटी है, तो हमारी ये कंडीशन प्रिंट होगी, ये स्टेटमेंट प्रिंट होगी और एल्स की कंडीशन चलेगी ही नहीं। ठीक है, इफ और एल्स में से एक कंडीशन हमेशा चलती है। अगर एक लेट्स सपोज इफ की स्टेटमेंट हमारी फॉल्स हो जाती है तो अंदर की इस इफ की कंडीशन अगर फॉल्स हो जाती है तो अंदर की स्टेटमेंट को वो चेक ही नहीं करेगा क्योंकि उसकी कंडीशन ही फॉल्स हो गई, वो डायरेक्ट एल्स पे जाएगा और इसको प्रिंट करवा देगा। तो अभी के लिए हमारी एक्स की वैल्यू जो है नाइन है वो दस से छोटी है, तो हमारी इफ की स्टेटमेंट जो है ये वाली प्रिंट हो जाएगी कि value is less than ten. ठीक है, मैं इसको ज़रा ओपन कर लेता हूँ लाइव सर्वर में।
और हम यहाँ पर कंसोल में चले जाते हैं। कंसोल में हमारी इफ़ की जो स्टेटमेंट थी value is less than ten, वो यहाँ पर देखो value is less than ten ये प्रिंट हो चुका है हमारे पास, ठीक है। अब अगर फर्ज करते हैं मैं इसकी वैल्यू बढ़ा के दस से बड़ी कर देता हूँ, मैंने यहाँ पर पंद्रह कर दिया, तो अब देखो प्रिंट हो गया value is greater than ten, ठीक है। तो ये हमारी एल्स की कंडीशन चल गई। अगर हमारे पास मोर देन वन सिचुएशन है, ठीक है, लाइक मैं ये चाहता हूँ कि अगर इफ एक्स की वैल्यू दस से छोटी है तो ये प्रिंट करो, अगर एफ एक्स की वैल्यू दस से बड़ी है, ठीक है, तो ये प्रिंट करवा दो कि value is greater than ten. अगर छोटी भी नहीं है बड़ी भी नहीं है, लेट्स सपोज कि इक्वल है, तो फिर उस सिचुएशन में ये प्रिंट करवा दो कि value is equal equal to, ठीक है। तो अब फर्ज करते हैं कि हमारी वैल्यू दस से बड़ी है, तो अब यहाँ पर प्रिंट हो जाएगा कि value is greater than ten. अगर दस से छोटी है, लाइक मैंने नाइन लिख दिया, तो अभी प्रिंट हो गया value is less than ten, ठीक है। और यहाँ पर प्रिंट ये भी हो गया इक्वल देन टेन। <clears throat> अच्छा, अब ज़रा मैं एक बार दोबारा से रीलोड करता हूँ, ये दो प्रिंट क्यों हुई हैं? Value is less than ten, value is equal to ten. अच्छा, हमारी वैल्यू नाइन थी, लेस देन टेन थी, तो ये कंडीशन हमारी ट्रू तो हो चुकी है। अच्छा, यहाँ पर एल्स इफ लगाते हैं हम लोग, ठीक है। मोर देन वन जब सिचुएशन होती है तो हम इफ इफ नहीं लगाएंगे, एल्स इफ लगाएंगे, ठीक है। तो अब देखो ये एक स्टेटमेंट बन गई कि अगर हमारी जो x की वैल्यू है वो लेस देन टेन है तो ये वाली स्टेटमेंट हमारी ट्रू हो जाएगी, कंडीशन ट्रू होगी और ये स्टेटमेंट प्रिंट हो जाएगी। अगर ये ट्रू नहीं होती तो फिर हमने एल्स इफ लगाया, ठीक है, मतलब दोबारा से एक कंडीशन चेक होगी, बट इफ के बाद एल्स में आ जाएगा। एल्स के पार्ट में फिर से इफ आ गया और अब उसने कहा कि अगर x की वैल्यू दस से बड़ी आ जाती है तो ये प्रिंट करवा दो, अगर बड़ी भी नहीं है छोटी भी नहीं है तो फिर प्रिंट करवा दो कि इक्वल टू टेन है। तो अगर हमने दस यहाँ पर नाइन लिखा तो ये लेस देन टेन आ गया। अगर मैं यहाँ पर टेन लिख देता हूँ तो अब ये प्रिंट करवा देगा कि value is equal to ten, ठीक है। हम इसको यहाँ पर इक्वल भी साथ में ऐड कर सकते हैं। लाइक मैं अगर कहता हूँ कि इफ एक्स की वैल्यू लेस देन और इक्वल हो जाए, ठीक है, तो मेरे पास ये कंपाइलर मैंने कुछ इस तरह की जिसमें चीज़ें अपडेट की हुई हैं कि उसके बेस पे ये मेरे पास इस तरह से शो करता है। बट आपके पास ना आ, मैं आपको जैसे अभी शो हो रहा था ना, ये लेस देन और इक्वल इस तरह से आपके पास शो होगा, मेरे पास चेंज होकर इस फॉर्मेट में आ जाता है, ठीक है। तो आप देखो दोनों स्टेटमेंट आपके प्रिंट होंगे। सबसे पहले ये, बल्कि ठीक है, इफ की कंडीशन हमारी चली, इफ वैल्यू जो है लेस देन और इक्वल टू, दोनों सिचुएशन में हमारी ये प्रिंट हो जाए, तो ये प्रिंट हो गई, तो हमारी ना ही एल्स की एल्स इफ चलेगा ना ही एल्स एल्स चलेगा, दोनों कंडीशन नहीं चलेंगी क्योंकि हमारी ए स्टेटमेंट प्रिंट हो चुकी है, ठीक है। तो ये हमारा प्रिंट हो चुका है लेस देन टेन। तो ये इफ एल्स स्टेटमेंट थी।
दैट्स मोर देन इनफ, इसको आगे ज़्यादा डिटेल में लेके जाने की ज़रूरत है नहीं। अच्छा, अ, हम जब ज़्यादा बड़े प्रोजेक्ट्स में काम करते हैं ना, तो वहाँ पर हम इस तरह से इफ एल्स स्टेटमेंट का यूज़ बहुत कम कर रहे होते हैं, ठीक है। वहाँ पे हम कुछ इस तरह से यूज़ करते हैं कि एक्स की वैल्यू टेन है ना, तो मैं लिखता हूँ, उसका फॉर्मेट कुछ इस तरह से होता है कि एक्स इफ एक्स की जो वैल्यू है वो ठीक है, ये अगर मैं कह देता हूँ कि लेस देन टेन है, ठीक है, ये कंडीशन मेरी ट्रू है, तो फिर यहाँ पर आता है क्वेश्चन मार्क, ठीक है। और अब हमारी स्टेटमेंट है कि कौन सी स्टेटमेंट हमने प्रिंट करवानी है, तो यहाँ पर मैं कह देता हूँ कंसोल डॉट लॉग और यहाँ पर प्रिंट करवा दो कि यार मुझे लग रहा है यहाँ पर कुछ गड़बड़ है, यहाँ पर इफ हम नहीं लगाते, सिर्फ ये लगा के देखते हैं। अब ठीक है, ठीक है, सिर्फ हम अपनी कंडीशन लगाते हैं कि अगर x की वैल्यू दस से छोटी है तो फिर हम कंसोल में प्रिंट करवा देंगे कि वैल्यू इज लेस देन टेन, ठीक है। और यहाँ पर आता है कॉलन, और यहाँ पर हम दूसरी स्टेटमेंट लिखते हैं, तो यहाँ पर मैं लिख दूंगा कंसोल डॉट लॉग और इसके अंदर मैं प्रिंट करवा दूंगा कि value is greater than ten, ठीक है। तो अब ये मैंने स्टेटमेंट लिख दी। अब देखो मेरी वैल्यू जो थी वो थी लेस देन, सॉरी वैल्यू हमने रख दी एक्स की नाइन, ठीक है। जब मैंने नाइन रखा तो अब मेरा क्या प्रिंट होगा, लेस देन टेन है तो ये प्रिंट होगा less than ten, value is less than ten, ठीक है। मैं इसको ज़रा चेंज करके दिखा देता हूँ ताकि आपको कन्फ्यूजन जो है वो दूर हो जाए। मैं यहाँ पर टी ई एन टेन लिख देता हूँ, तो ये देखो value is less than ten. और अगर मैं बड़ी लिख देता हूँ इसकी वैल्यू ट्वेंटी लिख दिया तो अब देखो प्रिंट हो, हो जाएगा कैन नॉट एक्सेस एक्स, सेमी कॉलन का एरर आ रहा है,
सर एंड पे ब्रैकेट नहीं लगाई।
ठीक है, ब्रैकेट लगी हुई है यार। मैं ज़रा इसको को रिमूव कर देता हूँ। Cannot access x before initialization at this, पता नहीं ये क्यों सेमी कॉलन का एरर देना तो नहीं चाहिए, बट फिर भी दे रहा है।
अच्छा, तो अब ये हमारा एक्सेसिबल है, ठीक है। अब उसने लिख दिया कि ग्रेटर देन टेन है, ठीक है। तो ये थी हमारी If else statement, इस तरह से हम लिख सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा हमारे पास switch statement भी होती है, काफ़ी लोगों को switch statement का भी पता होगा, तो वो भी If else statement की तरह ही काम करती है। अब इनमें एक डिफरेंस है, switch statement हर जगह पे अप्लाई नहीं की जा सकती, ठीक है। वो एक स्पेसिफिक मैं कहता हूँ कि सिचुएशंस के लिए हम यूज़ कर सकते हैं, बट If else statement ऐसी स्टेटमेंट है जो हर जगह पे यूज़ की जा सकती है। मैं आपको switch statement के बारे में बता देता हूँ। लाइक मैं यहाँ पर एक्स की वैल्यू रख देता हूँ दो, ठीक है। उसके बाद मैं अब यहाँ पर switch statement लगाता हूँ। switch statement ना उसी के ऊपर लगती है जो हमारा वेरिएबल होता है। स्विच लिखो और यहाँ पर वो वेरिएबल डाल दो, मतलब इसके लिए मैं switch statement लगा रहा हूँ, इसका मतलब ये है। अब इसकी जो ब्रैकेट्स है ना, अब इसके अंदर हम अपना कोड लिखते हैं। अब यहाँ पर हमें केसेस बनाने होते हैं, ठीक है। अब मैंने केस बना दिया, अगर लिख दिया केस वन, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये वाला केस उस वक्त चलेगा जब एक्स की वैल्यू वन होगी, ठीक है। केस वन का मतलब ये हुआ कि एक्स की वैल्यू जब वन होगी तब हमारा ये केस चल जाएगा। अब यहाँ पर मैं लिख देता हूँ कंसोल डॉट लॉग कर देता हूँ मैं, value of x is one, ठीक है। और इसी तरह से मैं जो है डिफरेंट केसेस बना लेता हूँ और यहाँ पे लिख देता हूँ केस टू, और यहाँ पर लिख देता हूँ वैल्यू इज टू, और मैं एक और केस बना देता हूँ, बस ये हमारे लिए इनफ होगा। और यहाँ पर मैंने लिख दिया थ्री। अब मैंने डिफरेंट केसेस बना दिए। अब बेसिकली जब हमारा कोड रन होगा तो एक्स की वैल्यू मैंने दो रखी हुई है, ठीक है। अब ये वैल्यू हम यूज़र से भी ले सकते हैं, बट अभी के लिए मैं इसकी वैल्यू खुद से जो है पुट कर रहा हूँ। और switch statement में मैंने एक्स को डाल दिया। अब मैं कह रहा हूँ कि केस वन मतलब अगर एक्स की वैल्यू वन है तो ये प्रिंट करवा दो, अगर एक्स की वैल्यू टू है तो हमारा केस टू चलेगा और ये प्रिंट हो जाएगा, अगर ये है तो ये प्रिंट हो जाएगा। बट इसमें एक इशू आएगा, ठीक है। इशू क्या आएगा कि हमें हर स्टेटमेंट के बाद ब्रेक स्टेटमेंट लगानी पड़ती है। मतलब उसका ये होता है कि हमारा जो If else था ना, इस If else में हमने देखा कि अगर हमारी एक स्टेटमेंट एग्जीक्यूट होती है और वो फॉल्स हो जाती है तो वो अगली स्टेटमेंट पे जाके चेक करता है। बट अगर वो हमारी स्टेटमेंट ट्रू हो जाती है, हमारी कंडीशन ट्रू होती है, तो वो उसी की स्टेटमेंट को प्रिंट करवा देता है और नेक्स्ट स्टेटमेंट पे जाता ही नहीं है, नेक्स्ट कंडीशन को चेक ही नहीं करता। लाइक हमारी इफ स्टेटमेंट अगर एग्जीक्यूट हो जाती है और वो ट्रू हो जाती है तो वो इफ के अंदर जो कोड होगा उसको रन कर देगा और एल्स वाले की तरफ जाएगा ही नहीं, एल्स वाले को स्किप कर देगा। बट अगर हम यहाँ पर ब्रेक स्टेटमेंट का नहीं लगाते तो क्या होता है, तो ये सब के सब स्टेटमेंट्स को चलाता है। जैसे उसके अंदर हमने जो है If else statement में अभी हमने एक मिस्टेक की थी कि इफ के साथ एल्स नहीं लगाया था, ठीक है। मतलब एल्स इफ हमने जहाँ पे लिखना था हमने वहां पे सिर्फ इफ लिख दिया था, तो वहां पर भी हमारी सारी स्टेटमेंट चल रही थी, ठीक है।
तो अब यहाँ पर हमें इनके साथ ब्रेक लगाना पड़ता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर मैं आपको करके दिखा देता हूँ। अब के लिए हमारी x की वैल्यू दो है ना, तो हमारी ये केस टू प्रिंट होगा और value is of x is two ये प्रिंट होगा। बट देखते हैं हमारी कंसोल में क्या प्रिंट हो रहा है। ये देखो value is two and three. अब पहले केस में आया, पहला केस तो नहीं चला, ठीक है। तो दूसरा जब चल गया ना तो उसने दूसरे को भी प्रिंट करवा दिया और उसके आगे वाले को भी प्रिंट करवा दिया। तो इसी तरह से अगर मैं इसको आगे चार के लिए भी लगा देता हूँ तो ये चार वाले को भी फोर वाले को भी प्रिंट करवा देगा। तो मतलब जहाँ पे हमारा कंडीशन ट्रू होती है उसके बाद आगे सारी वालों को वो प्रिंट करवा देता है। हमारे इस ये वाला केस ट्रू हुआ तो इसके आगे उसने सारे केसेस को प्रिंट करवा दिया। हमें क्या करना पड़ेगा, हर केस के आगे ब्रेक स्टेटमेंट का लगाना पड़ेगा कि अगर कोई भी स्टेटमेंट ट्रू होती है तो आगे की सारी स्टेटमेंट्स रन ही होंगी, नहीं होंगी हमारी, ठीक है। पहले स्टेटमेंट रन करते आओ, जब भी कोई हमारी स्टेटमेंट ट्रू हो जाती है तो आगे की स्टेटमेंट्स को चलाओ ही नहीं। तो अब देखो हमारी value of x is two ये प्रिंट हो गया, ठीक है। तो इसी के साथ साथ हमारे पास ये ब्रेक स्टेटमेंट है, इसके साथ साथ हमारे पास एक कंटिन्यू स्टेटमेंट भी होती है। थोड़ा सा इसकी प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन बता दें ताकि हम स्टार्ट से रिलेट कर सकें। जैसे CSS में पता होता है कि कोई भी प्रॉपर्टी यूज़ करेंगे तो उसका रिजल्ट ही होगा। यार वो आपकी बात ठीक है, जहाँ पे पॉसिबिलिटी है ना वहाँ पर मैं बताता जाऊँगा, ठीक है। लाइक हम एग्जांपल दे लेता हूँ मैं आपको। हाँ, जैसे हम इवेंट हैंडलर का एक टॉपिक पढ़ेंगे, ठीक है। उसके अंदर ये होगा कि फ्रंट एंड पे हम एक बटन डिजाइन करेंगे Html के अंदर, और उस बटन के क्लिक के ऊपर हम वो वाला इवेंट जो है वो कॉल करेंगे। बट ये जो चीज़ें हैं ना, ये चीज़ें लॉजिक्स हैं। देखो सी प्लस प्लस पढ़ा था आपने, सी प्लस प्लस में तुमने कोई डिज़ाइन क्रिएट किया था? नहीं ना, अपना कोड किया, उसका लॉजिक लिखा और उसको रन कर दिया, उसमें कोई डिज़ाइन था ही नहीं। तो ये बिल्कुल सेम वैसे सी प्लस प्लस की तरह वर्क करती है। ये एक प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है जिसके थ्रू हम लॉजिक्स बनाते हैं, जिसके थ्रू हम फंक्शनैलिटीज परफॉर्म करवाते हैं, ठीक है। अब ये लॉजिक बिल्डिंग है, उसका डिज़ाइन तक दूर दूर तक कनेक्शन नहीं है। बट हाँ, जहाँ पे पॉसिबल होगा मैं आपको बता दूंगा, अदरवाइज जब हम प्रोजेक्ट करेंगे ना तब आपको ज़्यादा अच्छे से समझ आ जाएगी। अभी के लिए इन टॉपिक्स को समझना, इन चीज़ों को अंडरस्टैंड करना, इन कंसेप्ट्स को समझना आपके लिए ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। कोई इशू नहीं है, आप बिगिनर हैं तो अ, अ, देखो आप अच्छा काम कर रहे हो। मैंने नोट किया है कि आप अवैस प्रॉपरली क्लासेस भी लेते हो और अच्छा काम करते हो, और ये वही लोग जो होंगे सक्सेसफुल होंगे जो प्रॉपरली क्लास लेते भी हैं, काम भी करते हैं, ठीक है। बहुत कम है हमारी क्लास में, को मैक्सिमम मैक्सिमम चार से पांच लोग ऐसे हैं जो सिंसियर हैं क्लास से, अदरवाइज सारे फॉर्मेलिटी पूरी कर रहे हैं। तो करें फॉर्मेलिटी पूरी, हमें तो कोई इसमें इशू नहीं है। मेरा काम होता है बताना, उल्टा मैं अगर आपको बार बार ऐसे इरिटेट करूंगा, गुस्सा करूंगा, तो आपको लगेगा यार दो हज़ार क्या कहते हैं दिया है हमने, ऊपर से हमने ये पता नहीं हमारे पढ़ा रहा है, हमारे ऊपर कोई एहसान कर रहा है, ठीक है। तो उससे बेहतर यही है कि ठीक है, जैसे आपका दिल करे एंजॉय करो, मुझे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेक्चर रिकॉर्डिंग्स की जहाँ तक बात थी, रिकॉर्डिंग में नहीं शेयर करता था तो सबकी बातें आ जाती थी, सर रिकॉर्डिंग रिकॉर्डिंग रिकॉर्डिंग। यकीन करो आज सुबह मैंने रात से लेकर आज सुबह तक मुझे को पंद्रह लोगों के मैसेज आए हैं, sir recording, sir recording, sir recording, sir कल वाले लेक्चर की रिकॉर्डिंग दे दें। और जब से मैंने लेक्चर अपलोड किया है कोई सात आठ घंटे गुजर चुके हैं, अभी तक कोई मैंने देख रहा था, अभी मैं कोई दो चार व्यूज हैं, किसी को देखने की हिम्मत नहीं हो रही, ठीक है। बस रिकॉर्डिंग चाहिए, फॉर्मेलिटी पूरी हो रही है, रिकॉर्डिंग चाहिए, ठीक है। तो एंजॉय करो, जो आपका दिल चाहे करो, मज़े करो। तो बाकी इंशाल्लाह हम यार सीक्वेंस वाइज चल रहे हैं अब एस, इंशाल्लाह आपको हर चीज़ समझ आएगी। अभी के लिए ये कंसेप्ट्स को जो है ना अंडरस्टैंड करना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये जब आपको कंसेप्ट, ये बेसिकली लॉजिक बिल्डिंग है, अगर हमारे पास ऐसी सिचुएशन आती है तो हम क्या करेंगे, ठीक है। यहाँ पर ऐसा अगर कंसेप्ट हमने बनाना है, ऐसा लॉजिक बनाना है तो हम उस पर किस तरह से बनाएंगे, ठीक है। ये ऐसे समझ लो कि यार आपने सी प्लस प्लस अगर पढ़ी है ना तो ऊप हमारी यूज हो रही होती है आगे, ठीक है। और ऊप को समझने के लिए हमें प्रोग्रामिंग फंडामेंटल पढ़नी पड़ती है, ठीक है, उसका कोई काम नहीं होता आगे। तो सेम वैसे ही ये JavaScript के बेसिक्स हैं, ये समझ आएंगे तो हम JavaScript एडवांस पढ़ सकेंगे, ठीक है। एडवांस JavaScript को दूसरा उसका नाम है ई एस सिक्स, एक्मा स्क्रिप्ट सिक्स, तो वो हमें जब समझ आएगी फिर हमें रिएक्ट का समझ आएगी, ठीक है। जब तक हमें JavaScript समझ नहीं आएगी तब तक हमें ई एस सिक्स समझ नहीं आएगी, जब तक हमें ई एस सिक्स समझ नहीं आएगी तब तक हमें रिएक्ट समझ नहीं आएगी। ये उसके प्री रैक है, ठीक है। तो अभी हमने ये switch statement देखी है, तो उसके साथ हम आगे इसको ज़रा कंटिन्यू करते हैं। अच्छा, मैं आपको बता रहा था कि switch statement में ना, जैसे ये ब्रेक स्टेटमेंट है ना स्विच के अंदर, इसी तरह से हमारे पास एक कंटिन्यू स्टेटमेंट भी होती है, <clears throat> ठीक है। ब्रेक स्टेटमेंट और कंटिन्यू स्टेटमेंट में क्या डिफरेंस है? अब जहां पे हमने ब्रेक स्टेटमेंट जब यूज किए हैं तो जहां पे हमारी कंडीशन एक ट्रू हो जाती है, लाइक हमने यहाँ पर दो रखा था तो ये हमारा सेकंड केस जो है ये ट्रू हो गया, और ये हमारा सेकंड केस के बाद हमने जब ब्रेक स्टेटमेंट लगाई हुई थी तो आगे की कोई भी स्टेटमेंट रन नहीं हुई, ठीक है। जो भी स्टेटमेंट थी सारी की सारी आगे रन नहीं हुई, सिर्फ और सिर्फ ये दो वाली स्टेटमेंट रन हो गई। बट अगर मैंने यहाँ पर कंटिन्यू स्टेटमेंट को यूज किया हुआ है, कंटिन्यू, तो अब क्या होगा? A continue statement can only be used within an enclosing iteration statement.
A continuous statement can only be used within an enclosing iteration statement. ये किसी को पता है इस बारे में, ये क्या इशू है इसमें?
सर अगर लूप चल रही हो ना हमारी तो उसको एंड करने के लिए हम कंटिन्यू स्टेटमेंट यूज करते हैं। अब यहाँ पर अगर हमारी वैल्यू जो है वो ट्रू हो रही है तो वो तो लूप ही खत्म हो गई, कंडीशन हो ही ट्रू गई।
आ, मैं इसको फिर यहाँ पर किसी और स्टेटमेंट में डाल के देखता हूँ। यहाँ पर भी एरर आ रहा है। हम लूप को ख़त्म करने के लिए यूज़ नहीं करते, वो हमारे पास ब्रेक स्टेटमेंट होती है। कंटिन्यू स्टेटमेंट इसलिए होती है हमारे पास, मैं आपको बताता हूँ कि हमने यहाँ पर दो लिखा हुआ है ना, अब ये यहाँ से चेक करता आया, जब ये अगर फ़र्ज़ करते हैं इसको मैं इस यहाँ पर फर्स्ट में लगा देता हूँ, ठीक है, यहाँ पर मैंने लगा दिया। अब ये क्या करेगा, इस पहले केस के ऊपर कंटिन्यू स्टेटमेंट लगी हुई है ना, पहले केस को छोड़ देगा, उसके आगे की स्टेटमेंट्स को प्रिंट करना, एग्जीक्यूट करना स्टार्ट कर देगा, ठीक है। एक मिनट, मुझे लगता है अगर हम ऐसे कर लें, हम्म, अच्छा ये मेरे ख्याल में हम इसको लाइक फंक्शंस में यूज़ कर सकते हैं शायद, जो भी है यार, इसको हम जो है ना बाद में देख लेंगे, मैं आपको कल की क्लास में इसके बारे में बता दूंगा कि ये वर्क क्यों नहीं कर रही, इसका क्या इशू है, ठीक है। मैंने ये चीज़ें कभी की नहीं है, बहुत टाइम गुजर गया, ठीक है। रिएक्ट में इन चीज़ों का बहुत कम यूज़ होता है, ना होने के बराबर, ठीक है। तो कंटिन्यू जो होती है ना स्टेटमेंट, बस आपको मैंने कंसेप्ट बता दिया कि इसमें यह होता है कि ब्रेक स्टेटमेंट में यह होता है कि अगर ये स्टेटमेंट हमारी ट्रू हो गई तो आगे की स्टेटमेंट्स किसी को भी एग्जीक्यूट ही नहीं करना। और कंटिन्यू स्टेटमेंट क्या होती है कि जब हमारी कंटिन्यू स्टेटमेंट लगी हुई है ना जहाँ पे, तो वो वाली जो केस है उसको रन नहीं करना, उसको स्किप कर देना है और आगे की स्टेटमेंट्स को रन करना स्टार्ट कर दो, ठीक है। तो ये डिफरेंस होता है इनमें। अच्छा, उसके बाद हम जो है, एक मिनट, अच्छा उसके बाद हमारे पास ना अ, इसी तरह से और टॉपिक्स आ जाते हैं JavaScript के। नेक्स्ट टॉपिक की तरफ हम स्विच करते हैं। तो अ, कुछ हमारे पास पॉपअप बॉक्सेस होते हैं, ठीक है, वो हम देख लेते हैं कि वो हम किस तरह से क्रिएट कर सकते हैं JavaScript के अंदर। पॉपअप बॉक्सेस में सबसे पहले हमारे पास अलर्ट का बॉक्स आता है, ठीक है। मैंने कल की क्लास में भी अलर्ट के बारे में थोड़ा बहुत बताया था, तो अभी मैं आपको दोबारा से बता देता हूँ, ठीक है। तो अलर्ट के अंदर मैंने यहाँ पर लिख दिया हेलो वर्ल्ड, ठीक है। अब जैसे ही हमारा पेज रिफ्रेश होगा उसी टाइम ये हमारा पॉपअप जो है वो स्क्रीन पर डिस्प्ले हो गया। ओके करें, ओके करेंगे तो ये हमारा खत्म हो जाएगा। अब देखो मैंने दोबारा से इसको रिफ्रेश किया तो जैसे ही रिफ्रेश किया तो यहाँ पर हमारा अलर्ट बॉक्स आ गया, ठीक है। अभी मैं इसको क्या करता हूँ, हम इसको किसी Html के बटन के ऊपर या किसी भी जगह पे फंक्शनैलिटी परफॉर्म करवाएंगे तो वहाँ पर यूज़ करेंगे। अभी के लिए मैंने इसको डायरेक्ट जो है ना पेज के रिफ्रेश पे डाल दिया है, ठीक है। तो पेज के रिफ्रेश पे वैसे डालते नहीं है इसको, बट अगर मैं इसको फ्रंट एंड से रिलेट करके आपको दिखाऊंगा ना तो फिर इसमें वही चीज़ होगी कि आपको जो है ना इवेंट हैंडलर का यूज़ करना पड़ेगा। तो अभी के लिए आपको इवेंट हैंडलर का कंसेप्ट नहीं है। हम इवेंट हैंडल हैंडलर जब यूज़ करेंगे ना तो वहाँ पर भी ये आपको चीज़ मैं रिपीट कर दूंगा दोबारा से। अभी के लिए आप इस तरह से इसको अंडरस्टैंड कर लो जस्ट पेज रिफ्रेश पे, ठीक है। तो अलर्ट के अंदर मैंने हेलो वर्ल्ड को प्रिंट करवाया, तो जैसे ही हमारा पेज रिफ्रेश होगा तो हमारा देखो पॉपअप बॉक्स स्क्रीन पर एक पॉपअप डिस्प्ले हो गया और जिसके अंदर हमारा हेलो वर्ल्ड शो हो रहा है। ओके किया तो ये खत्म हो गया, ठीक है। अब इसी तरह से जैसे हमारा अलर्ट है ना, इसी तरह से हमारा कंफर्म बॉक्स होता है। अब ये कंफर्म वर्ड से ही जैसे कि आपको लग रहा है कि कोई भी चीज़ कंफर्म करने के लिए यूज होता है, ठीक है। अब मैं आपको एग्जांपल देता हूँ कि आप कोई भी चीज़ डिलीट कर रहे हो, ठीक है, तो ये आपसे पूछेगा कि यार वाकई में आप इसको डिलीट करना चाह रहे हैं। जब आप अपनी गैलरी से इमेजेस को डिलीट कर रहे होते हो तो आपके सामने एक पॉपअप बॉक्स ओपन हो जाता है कि क्या आप वाकई में इसको डिलीट करना चाह रहे हो, तो येस और नो, ठीक है। तो ये कंफर्मेशन के लिए यूज होता है। आर यू श्योर, मैंने यहाँ पर लिख दिया are you sure you want to delete it, ठीक है। अब देखो यहाँ पर जैसे ही मैंने पेज को रिफ्रेश किया, देखो are you sure you want to delete it, okay करेंगे तो इसकी जो वैल्यू होती है ना वो ट्रू हो जाएगी। अगर हम कैंसिल करेंगे तो इसकी वैल्यू फॉल्स हो जाएगी। मैं आपको करके दिखाता हूँ। देखो मैं इसको ना, अब मैं ये चाह रहा हूँ कि ये जो कंफर्म बॉक्स है ना इसमें यूजर या तो ओके करेगा या कैंसिल करेगा। अगर वो ओके करता है तो क्या होता है, अगर वो कैंसिल करता है तो क्या होता है, ठीक है। तो मैं इसको एक वेरिएबल में स्टोर करवा देता हूँ। मैं लेट वेरिएबल ले लेता हूँ, वैल्यू ले लेते हैं, ठीक है। लेट वैल्यू इक्वल टू, और इसमें ये स्टोर करवा देता हूँ। अब जब भी यूजर कोई भी ओके का बटन प्रेस करेगा या फिर कोई कैंसिल का बटन प्रेस करेगा तो उसकी जो वैल्यू है, लाइक उसकी ट्रू और फॉल्स वैल्यू है, तो वो इस वैल्यू नाम के वेरिएबल में स्टोर हो जाएंगे, ठीक है। अब इस वैल्यू नाम के वेरिएबल को मैं कंसोल में आपको प्रिंट करवा के दिखा देता हूँ कि ये क्या प्रिंट होता है, ठीक है। अब मैं ज़रा इसको इंस्पेक्ट करके, ये इंस्पेक्ट होगा नहीं अभी के लिए। देखो अब, अब मैंने कैंसिल किया था ना तो यहाँ पर हमें नो शो हुआ होगा। मैं इसको यहाँ से कैंसिल अभी इरेज कर देता हूँ, दोबारा से हम रिफ्रेश करते हैं और अब देखो मैंने अगर ओके किया तो यहाँ पर हमारे, हमारे टू ट्रू रिटर्न हो गया, ठीक है। मैं दोबारा से इसको रिफ्रेश करके अगर इसको कैंसिल करता हूँ तो देखो मैं फॉल्स रिटर्न हो गया। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर कोई भी यूजर ओके करता है ना तो ट्रू रिटर्न होता है। हम इस ट्रू को आगे यूज करते हैं कि अगर यूजर ने जो भी इनपुट दी, ओके किया या कैंसिल किया, अगर तो वो ट्रू है तो इस चीज को कंटिन्यू कर दो। मतलब जैसे कोई बंदा अपनी इमेजेस को, पिक्चर्स को डिलीट कर रहा था, तो अगर उसने ओके किया है, are you sure you want to delete it, तो अगर वो ओके कर देता तो इसका मतलब वाकई में वो डिलीट करना चाह रहा है, तो ट्रू रिटर्न करो। फिर उस ट्रू को आगे यूज करते हैं कि अगर ट्रू रिटर्न हुआ है तो पिक्चर्स को डिलीट कर दो, अगर फॉल्स रिटर्न हुआ है तो पिक्चर्स को डिलीट नहीं करो, कैंसिल कर दो, ठीक है। इस चीज को आगे यूज कर रहे होते हैं। तो अब ये जो रिटर्न हुआ है मुझे कौन बताएगा, जिसे मैं पूछूंगा मुझे बताएंगे जी अहमद बताएगा जी। ये जो आ, हमारा रिटर्न हुआ ट्रू या फॉल्स, इसकी डेटा टाइप क्या है? जी अहमद।
इसकी टाइप वैल्यू टाइप है।
नहीं, अहमन, अहमन बताएंगे जी। अहमन, अहमन ने माइक अनम्यूट किया बट फिर से म्यूट कर दिया। चलें अलीशा बताएंगे।
बूलियन।
एग्जैक्टली, इसकी जो डेटा टाइप है वो है, इसकी डेटा टाइप है बुलियन, ठीक है।
True false yes no.
तो जो हमें रिटर्न हो रहा है इसकी डेटा टाइप क्या है, बुलियन। अगर आप ये चेक करना है ना तो हमारे पास एक फंक्शन होता है टाइप ऑफ, ठीक है। अब कंसोल डॉट लॉग में ही मैं प्रिंट करवा देता हूँ। मैं यहाँ पर लिखता हूँ टाइप ऑफ और इसके अंदर ये ब्रैकेट्स के अंदर मैं लिख लेता हूँ सॉरी वैल्यू को, ठीक है। तो ये जो हमारे वैल्यू रिटर्न हुई है, अब वो वैल्यू नहीं प्रिंट करवाएगा। अब जो भी यूजर ट्रू देता है या फॉल्स देता है, दोनों सिचुएशन में वो देखेगा कि क्या रिटर्न हो रहा है, ट्रू या फॉल्स रिटर्न हो रहा है, तो उनकी टाइप मतलब उसकी डेटा टाइप हमें रिटर्न करवा देगा। देखो मैंने ओके किया तो भी उसने देखो मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ एक बार के लिए। अभी ओके किया तो बुलियन रिटर्न हो गया, ठीक है। कैंसिल करता हूँ तो भी बुलियन, क्योंकि ट्रू या फॉल्स वो दोनों बुलियन ही होते हैं। तो इस तरह से टाइप ऑफ का मेथड यूज करके आप जो है उसकी डेटा टाइप ही चेक कर सकते हैं, ठीक है। तो अब इसके बाद हमारे पास जो थर्ड वन होता है ना पॉपअप बॉक्स, वो हमारे पास होता है प्रॉम्प्ट, ठीक है। जैसे हमारे पास अलर्ट था, कंफर्म था, इसी तरह से प्रॉम्प्ट। अब ये प्रॉम्प्ट किस लिए यूज होता है, ये यूजर से इनपुट लेने के लिए यूज हो रहा होता है। अब इसके अंदर मैं कह देता हूँ यूजर को what is your name, what is your name, ठीक है।
तो यूज़र कोई भी नेम एंटर करेगा। अब देखो मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ दोबारा से, तो रिफ्रेश पे अब यूज़र से पूछ रहा है what is your name, user ने कह दिया कि जीशान, ओके करता है। अब वो अगर ओके कर देता है तो वो वेरिएबल के अंदर वैल्यू स्टोर हो जाएगी अगर हम किसी वेरिएबल में स्टोर करवाएंगे। मैं क्या करता हूँ, इसको यहाँ पर एक वेरिएबल में स्टोर करवा देता हूँ, लेट नेम इक्वल टू, यहाँ पर वैल्यू मैंने गेट कर ली और मैं कंसोल के अंदर इसको प्रिंट करवा देता हूँ, कंसोल डॉट लॉग नेम, ठीक है। लेट मी चेक, रिफ्रेश किया मैंने, यहाँ पर मैंने लिखा जीशान, ओके किया और ये हमारा जीशान हमें कंसोल में हो गया रिसीव, ठीक है। तो इस तरह से जो भी यूज़र इनपुट देगा वो हम उसको पिक कर सकते हैं। अब मैं क्या करता हूँ, मैंने जो यूज़र ने इनपुट दी है, मैं दोबारा से एक और <clears throat> कंफर्म बॉक्स लेता हूँ, कंफर्म बॉक्स के अंदर दोबारा से उससे कंफर्म करता हूँ, are you sure your name is is. अब यहाँ पर मैं वेरिएबल का यूज़ करना चाह रहा हूँ, मेरे पास कौन सा वेरिएबल है, नेम। तो मैं यूज़र से पूछना चाह रहा हूँ कि जो आपने यहाँ पे प्रॉम्प्ट के अंदर इनपुट दी है क्या वही तुम्हारा नाम है, ठीक है। तो अब मैं ये वेरिएबल इसमें यूज़ करना चाह रहा हूँ। अगर मैं इस वेरिएबल्स को इन्वर्टेड कॉमास के अंदर ही पेस्ट करता हूँ तो वो क्या होगा कि वो नेम नहीं शो होगा जो यूज़र ने दिया था। मैं क्या चाह रहा हूँ, मैं इस मैंने जो यूज़र ने वैल्यू दी थी ना उसको नेम नाम के वेरिएबल में स्टोर करवाया था। अब मैं यहाँ पर वो वेरिएबल यूज़ करना चाह रहा हूँ। अगर मैं इसको इन्वर्टेड कॉमास के अंदर लिख दूंगा तो ये नेम वेरिएबल यूज़ नहीं होगा, ये नेम एक स्ट्रिंग यूज़ होगा। मतलब मैंने अगर यहाँ पर जीशान लिखा तो अब हमें क्या प्रिंट होना चाहिए था कंफर्म बॉक्स के अंदर कि are you sure your name is Zeeshan, but यहाँ पर क्या शो होगा देखते हैं। कंफर्म बॉक्स में ये हुआ ही नहीं, मैंने दोबारा से इसको रिफ्रेश करता हूँ ज़रा, जीशान, ओके देखो, are you sure your name is name. अब उसने नेम को एज अ स्ट्रिंग ले लिया ना कि एज अ वेरिएबल। तो अगर मैं इसको वेरिएबल लेना चाह रहा हूँ तो मैं इसको इन्वर्टेड कॉमा से बाहर लिखूंगा और हम इन दो स्टेटमेंट्स को कंकैट करेंगे आपस में। तो JavaScript के अंदर जो कंकैटिनेशन है वो प्लस के साइन में से होती है, ठीक है। अब यहाँ पर ये मैंने लिख दिया, ये एक वेरिएबल बन चुका है, ठीक है। इन्वर्टेड कॉमास में नहीं लिखना, इन्वर्टेड कॉमास में लिखोगे तो वो एक स्ट्रिंग बन जाएगी, ठीक है। तो और प्लस से मैंने इन दोनों को आपस में जोड़ दिया, ये एक स्टेटमेंट थी और ये दूसरी स्टेटमेंट थी, तो इन दोनों को आपस में मैंने प्लस के थ्रू कंकैट कर दिया, ठीक है। अब देखते हैं जरा, मैं इसको दोबारा से करता हूँ जी रिफ्रेश, ठीक है यार, ठीक है, ओके। यहाँ पर मैं लिखता हूँ जी जीशान और ओके करता हूँ। तो अब ये हमसे पूछ रहे हैं, देखो are you sure your name is Zeeshan, अब ये उसको एज अ वेरिएबल पिक कर रहा है। अगर मैं ओके करता हूँ तो इसका मतलब है कि वो श्योर है कि उसका नाम जीशान है। अगर वो श्योर है, मैं इसको भी एक वेरिएबल में स्टोर करवा देता हूँ। मैं कहता हूँ लेट कंफर्म नेम, ठीक है, इक्वल टू, और अब इस वेरिएबल को मैं अलर्ट में यूज करता हूँ, ठीक है, कि अगर उसका वो कंफर्म कर रहा है कि उसका नाम जीशान है तो यहाँ पर प्रिंट कर दो your name is प्लस करो और यहाँ पर ये वेरिएबल यूज़ करो। ओके, मैं रिफ्रेश करता हूँ इसे और नाम उसने लिख दिया जी असद, ठीक है। वो उससे दोबारा पूछ रहा है कि are you sure your name is Asad, okay कर दिया। अभी हमें प्रिंट हो गया योर नेम इज ओके। हमने data type your name is true, true, okay okay, what's the problem, हमें यहाँ पर उसकी डेटा टाइप क्यों रिसीव हो रही है? <clears throat> ठीक है, एग्जैक्टली <clears throat> हमें यहाँ पर ट्रू फॉल्स रिटर्न होता है, मतलब अगर यूजर ओके कर देता है तो इसका मतलब ट्रू, अगर फॉल नो कर देता है तो इसका मतलब है फॉल्स, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पर अलर्ट में कैसे करता हूँ कि इफ यहाँ पर कौन सा वेरिएबल था हमारे पास, ये वाला जो वेरिएबल है इक्वल इक्वल टू ट्रू होता है, ठीक है, ट्रू होता है, हम डबल इक्वल का यूज कर रहे होते हैं, और अगर वो ट्रू होता है तब क्या करो, अलर्ट के अंदर प्रिंट करवा दो कि योर नेम इज नेम वाला वेरिएबल, ठीक है, नेम में ये जो वेरिएबल पड़ा है ना वो उठा के प्रिंट करवा दो कि ये तुम्हारा नेम है। अगर वो फॉल्स होता है तो फिर कुछ भी ना करो, कंसोल में प्रिंट करवा दो कि enter your name again please, ठीक है। मेरी समझ आ रही है मैं क्या पढ़ा रहा हूँ? कोई रिस्पॉन्स नहीं कर, कोई रिस्पॉन्स नहीं कर रहा तो इसका मतलब ये आएगा या तो सबको समझ आ रही है या तो किसी को समझ नहीं आ रही, ठीक है।
जी सर।
तो देखो अब मैंने क्या किया कि अगर यूज़र जब कंफर्म करता है तो अगर वो कह देता है कि हाँ मैं श्योर हूँ कि ये मेरा नेम है, तो अगर वो ट्रू रिटर्न होता है तो मैं अलर्ट में उसका नाम प्रिंट करवा दूंगा। अगर वो फॉल्स रिटर्न करता है, मतलब वो कैंसिल करता है, तो फिर मैं उसको कहूँगा please enter your name again, ठीक है। मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ दोबारा से। अब वो कह रहा है नेम एंटर करो, तो मैंने लिख दिया जी Zeeshan. Are you sure you want name is Zeeshan, okay my name is Zeeshan, ठीक है, योर नेम इज जीशान। तो इस तरह से मैंने जो है ना सारे पॉपअप बॉक्सेस को कंबाइन करके एक आपको लॉजिक थोड़ा सा बना के दिखा दिया। तो आई होप सो कि इन, इन चीज़ों के भी आपको जो है ना वो समझ आ गई होगी, ठीक है। इसमें कोई कंफ्यूजन है, किसी का कोई क्वेश्चन है तो आप पूछ सकते हैं, अदरवाइज फिर हम अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ स्विच होते हैं। हम वैसे बहुत स्लो जा रहे हैं, हमारा इस तरह से कोर्स कंप्लीट नहीं होना, क्योंकि हमारे पास कितने दिन जो है वो बाकी रह चुके हैं। आज डेट है जी हमारे पास बाईस, आठ दिन रह गए हैं और इन आठ दिनों में हमने अपना JavaScript एडवांस भी करना है। <clears throat> जी सबको समझ आ गई?
चलो जी, बताना मुनासिब नहीं समझ रहे शायद। चैट में कुछ लोगों ने बताया हुआ है, ठीक है जी, इनको समझ आ गई है।
Okay sir.
ठीक है। अ, हम हम जो है ना नेक्स्ट टॉपिक पे मूव करेंगे फंक्शंस पे। हमारी अभी दो मिनट की क्लास बाकी रह गई है, मैं थोड़ा सा ओवरव्यू दे देता हूँ फंक्शन का, उसके बाद हम अपने नेक्स्ट क्लास के अंदर फंक्शन को दोबारा से कंटिन्यू करेंगे। फंक्शन बेसिकली होता किस लिए, किस लिए यूज़ करते हैं हम लोग, आप लोगों को आइडिया होगा भी जो C S C plus plus का यूज़ कर चुके हैं। मैं बार बार ये चीज़ रिपीट कर रहा होता हूँ, शायद आपको इरिटेट इरिटेट कर रही होती है कि ठीक है हमने पढ़ी हुई है <laughs> आइडिया है हमें। तो ये फंक्शंस, ये सारे टॉपिक्स जितने भी फंडामेंटल है, ये सी प्लस प्लस में यही चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो फंक्शंस क्या होते हैं, अगर कुछ भी number of line of codes, like मैंने ये लिखा कोड, ये यार चल जा, ये इतना कोड जो है ना, ये मैंने बार बार लेट्स सपोज रिपीट करना है, मतलब बार बार मैं यूजर से उसका नाम लेना चाह रहा हूँ, कंफर्म करना चाह रहा हूँ, फिर अलर्ट में प्रिंट करवाना चाह रहा हूँ। मतलब मेरी वेबसाइट में डेढ़ हज़ार पंद्रह सौ लाइन का कोड है, ठीक है। तो स्टार्ट में मैंने इसको ये कोड रन करना है, फिर मैं चाह रहा हूँ कि यार दो सौ लाइन गुजर जाएंगी उसके बाद एंड फिर मैंने एक बार इसको रन करना है, फिर मैं चाह रहा हूँ कि दो तीन सौ लाइन्स गुजर जाएंगी, फिर दोबारा से मुझे ऐसी कोई सिचुएशन आती है मैंने दोबारा इसको रन करना है। तो बार बार कोई number of line of code को अगर मैंने दोबारा रन करना होता है, तो बजाय इसके कि दोबारा दोबारा वो मैं लाइन ऑफ कोड लिखता रहूँ लिखता रहूँ, मैं उसको सेपरेटली एक फंक्शन बना देता हूँ। वो मुझे जहां पर चाहिए होता है ना, उस फंक्शन को जब जस्ट मैं कॉल कर देता हूँ, वो फंक्शन ऑटोमेटिकली रन हो जाता है, ठीक है। तो ऐसे समझ लें ये हमारे पास एक फंक्शन है, फंक्शन मैंने उसका नाम रख दिया, आ, कोई भी नाम मैंने नेम रख दिया उसका नाम, ठीक है। वैसे बहुत ही घटिया नेम है फंक्शन का। अच्छा, हमने ये उसका नाम रख दिया। अब मुझे जहां पर भी चाहिए होगा, मैंने इसको ऐसे समझ लें यहाँ पर कर दिया जी डिफाइन। अब मुझे जहां पर यूज करना होगा इसे, वहां पर मैं इसको कर दूंगा जी कॉल, ठीक है। जब मैं इसको कॉल करूंगा ना, जैसे ही मैंने इसको कॉल की तो ये कॉल जाएगी इस फंक्शन के पास जहां पर ये डिफाइन होगा कि तुझे कॉल किया जा रहा है, ठीक है। तो ये दोबारा से एग्जीक्यूट हो जाएगा, ठीक है, पूरा का पूरा। मैं आपको थोड़ा सा करके दिखा देता हूँ। लाइक ये हमारा सिंटैक्स इसका कुछ इस तरह से होता है, फंक्शन का कीवर्ड होता है, उसके बाद फंक्शन का नेम मैंने लिख दिया, फंक्शन का नेम हेलो लिख लेते हैं यार, और कोई भी माइंड में नहीं आ रहा। और यहाँ पर इसकी जो स्मॉल ब्रैकेट्स होती हैं, जब भी किसी वर्ड के साथ ये स्मॉल ब्रैकेट्स हों और उसके साथ ये इस तरह से ब्रैकेट हो, तो मतलब ये हमारा फंक्शन डिफाइन हुआ हुआ है। अगर ये बड़ी ये करली ब्रैकेट्स नहीं है और ये जस्ट स्मॉल ब्रैकेट्स का यूज किया हुआ है उसने, ठीक है, तो इसका मतलब ये हुआ कि अब ये हमारा फंक्शन ही है। जहां पर ये वर्ड के साथ दो स्मॉल ब्रैकेट्स होती हैं तो ये हमारा फंक्शन ही होता है, ठीक है। बट तो ये हमारा फंक्शन का जो है ना सिंटैक्स होता है, फंक्शन का कीवर्ड, उसके बाद फंक्शन का नाम, ये स्मॉल ब्रैकेट्स ऑलमोस्ट शो कर रही होती हैं कि ये हमारा एक फंक्शन है, ठीक है। और ये करली ब्रैकेट्स शो कर रही होती हैं कि हमारा फंक्शन यहाँ पर डिफाइंड है। अगर ये हमारी करली ब्रैकेट्स ना हो तो इसका मतलब ये होता है कि हमारा फंक्शन डिफाइंड नहीं है।
ठीक है, ओके। तो अब यहाँ पर मैंने अपने फंक्शन को डिफाइन किया हुआ है हेलो नाम का फंक्शन, और इसके अंदर मैं कुछ भी कोड जो है वो रन करना चाह रहा हूँ। लाइक ये हमारा कंसोल डॉट लॉग के अंदर मैं प्रिंट करवाता हूँ दिस इज आवर फंक्शन। ओके, अब ये कोड, ये तो मैंने अभी एक सिंगल लाइन ऑफ कोड लिखा है ना, तो more than ten line, twenty line, thirty line, forty, कुछ भी लाइन ऑफ कोड का हमारा जो है ना फंक्शन हो सकता है। मैंने उसके अंदर अपना अपना अपनी स्टेटमेंट्स लिखो जो आपने एग्जीक्यूट करनी है उस फंक्शन के अंदर, और ये हमारा एक फंक्शन बन चुका है, ठीक है। अब इस फंक्शन को जैसे ही हम कॉल करेंगे, लाइक मैंने ये हेलो का फंक्शन कॉल किया, अब ये सेम वैसे ही मैंने फंक्शन का नाम लिखा और ये स्मॉल ब्रैकेट्स का मतलब है कि ये फंक्शन है, ठीक है। अब मैंने अगर इसकी यहाँ पर करली ब्रैकेट्स लगा दी तो इसका मतलब ये हुआ कि मैंने फंक्शन को डिफाइन किया हुआ है, बट अगर मैंने करली ब्रैकेट्स नहीं लगाई तो इसका मतलब मेरा फंक्शन यहाँ से कॉल हो रहा है। अब ये मेरा एंड हो गया। अब मैंने जब अगर मैं कॉल नहीं करता तो मेरा कुछ भी होगा नहीं, ठीक है। मैंने कंसोल में प्रिंट करवाया हुआ है बट प्रिंट होगा नहीं। ये देखो, मैं यहाँ पर आपको कंसोल ओपन करके दिखा देता हूँ। तो ये हमारे कंसोल पे हमें कुछ भी प्रिंट नहीं हुआ। मैं दोबारा से आपको रिफ्रेश भी करके दिखा देता हूँ, ये कि कुछ भी नहीं प्रिंट हुआ। अगर उस वक्त तक नहीं होगा जब तक हम अपने फंक्शन को कॉल ही नहीं करेंगे। तो मैंने अपने फंक्शन को किया कॉल यहाँ से, अब हमारा फंक्शन कॉल हुआ और हमारा ये प्रिंट हो गया। अब देखो ऊपर से आया, हमारा कोड एग्जीक्यूट होता आया, यहाँ पर आया कुछ भी नहीं हुआ, डायरेक्ट नीचे आ गया। यहाँ पर हमारा फंक्शन कॉल हुआ। अब जैसे ही हेलो नाम का फंक्शन कॉल हुआ तो कंपाइलर जाएगा ऊपर, हेलो नाम के फंक्शन को ढूंढेगा कि कहाँ कहाँ पे बना हुआ है, ठीक है। तो जहाँ पर वो फंक्शन बना हुआ है वहां पर उसको रन करेगा। अगर कोई एरर होगा तो एरर शो कर देगा, अगर एरर नहीं है तो उसमें जो भी लाइन ऑफ कोड होगा उसको एग्जीक्यूट करके जो है मैं जो भी हमने उसके अंदर किया होगा वो जो है ना परफॉर्म कर देगा। लाइक हमने कंसोल में प्रिंट करवाया हुआ था तो उसने कंसोल में प्रिंट करवा दिया, ठीक है। तो ये हमारा था फंक्शन का बिल्कुल बेसिक सा सिंटैक्स, ठीक है। इसके बाद हमारे पास क्या होता है कि अगर हम ये चाहते हैं कि यार देखो ये हमारा था सिंटैक्स, मैं एक एग्जांपल ले लेता हूँ कि ये हमारा जो फंक्शन है ना ये सम कैलकुलेट करता है, तो मैंने इसका नाम रख दिया सम, और यहाँ से मैंने जी सम नाम के फंक्शन को कॉल कर दिया, ठीक है। अब बेसिकली फंक्शन को यूज ही इसलिए किया जाता है कि हम इसको रीयूज कर सकें, बार बार इसको यूज कर सकें। अब मैं चाहता हूं कि यार आ, मेरे पास वेरिएबल्स हों बेसिकली, और उन वेरिएबल्स के थ्रू मैं एडिशन का जो है फंक्शनैलिटी है वो परफॉर्म करूं, बट वैल्यूज मेरी हर बार में डिफरेंट हों। मतलब ये जैसे मैंने एग्जांपल दी थी यूट्यूब की कि यूट्यूब के ऊपर हमने एक स्ट्रक्चर ड्रा कर लिया, अब उस स्ट्रक्चर में ऑटोमेटिकली एपीआई से डेटा आता जाएगा, ठीक है, और वो हम उन स्ट्रक्चर के अंदर अपडेट करके डिफरेंट डिफरेंट वीडियोस यूट्यूब पे शो करते जाएंगे, ठीक है। सेम वैसे ही ये फंक्शन जो होता है ना, फंक्शन ये एक स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। मैंने एक स्ट्रक्चर बना लिया कि सम कैलकुलेट करो, मैंने एक वेरिएबल ले लिया ए, ठीक है, और इसी तरह से एक दूसरा वेरिएबल ले लिया बी, इन दोनों का सम कैलकुलेट कर लिया, और एक दूसरा वेरिएबल ले लिया सम और उसके अंदर स्टोर करवा दिया। अच्छा, JavaScript के अंदर एक और चीज भी है, अगर आप फंक्शन के साथ लेट वेर कॉन्स्ट नहीं भी लिखते ना तो भी चलता है, ठीक है।
लाइक मैंने कोई भी यहाँ पर फंक्शन बनाया, अ, अ, उसको लेट वेयर को कुछ भी यूज़ नहीं किया, डायरेक्ट लिख दिया sum equal to A plus B तो भी चलेगा, ठीक है। ए प्लस बी डिफाइन होने चाहिए, ठीक है। ए प्लस बी ये डिफाइन नहीं किया हुआ है। अब सम नाम का फंक्शन के साथ मैं अगर लेट वेयर या कॉन्स्ट कुछ भी यूज़ नहीं करता तो भी चलेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर सम जो है इस तरह से कैलकुलेट करूंगा और उसके बाद मैं यहाँ पर कुछ भी, अ, अलर्ट में प्रिंट करवा दूंगा या कंसोल में कुछ भी कर दूंगा। अब यहाँ से मैं चाहता हूँ कि एक बार मैंने कॉल किया और एक बार मैंने वैल्यूज भेजी दो और तीन और उसका सम कैलकुलेट कर लिया। दूसरी बार जब मैंने सम कैलकुलेट किया वो मैंने ट्वेंटी एंड थर्टी का कैलकुलेट किया। फिर से जब मैं तीसरी बार अपने कोड को रन कर रहा था तो मैंने सिक्सटी और सेवेंटी को ऐड किया। तो इस सिचुएशन में मैं चाहता हूँ कि यार डिफरेंट इनपुट्स के लिए मेरा सम कैलकुलेट हो। तो इसका सोल्यूशन ये है कि जब भी मैं फंक्शन को कॉल करूंगा तो मैं उसके आर्गूमेंट में कुछ वैल्यूज भेज दूंगा और वो वैल्यूज यहाँ पर फंक्शन रिसीव करेगा और उस वैल्यूज का यूज करते हुए उन पे ये चीज अप्लाई करेगा। लाइक यहाँ से मैं दो आर्गूमेंट पास कर देता हूँ, ट्वेंटी कॉमा थर्टी, दो इसको बोलते हैं आर्गूमेंट्स, ठीक है। अब जब ये, अ, फंक्शन हमने कॉल किया तो मैंने इसमें दो आर्गूमेंट भेज दिए, अ, ठीक है, दो आर्गूमेंट भेज दिए। अब जब ये हमारा फंक्शन डिफाइन होगा तो इसी ब्रैकेट के अंदर ही यहाँ पर हम कुछ वेरिएबल्स लेंगे। लाइक मैंने ए और बी दो वेरिएबल ले लिए। अब जब भी हमारा ये फंक्शन कॉल होगा, बीस यहाँ पर ए के अंदर स्टोर हो जाएगा और थर्टी जो है ये बी के अंदर स्टोर हो जाएगा, ठीक है। ये स्टोर हो गए। अब ए की वैल्यू बीस बन चुकी है और, अ, बी की वैल्यू तीस बन चुकी है, ट्वेंटी और थर्टी। अब जब मैं सम कैलकुलेट कर रहा हूँ तो अब सम के अंदर कितनी वैल्यू आ जाएगी, फिफ्टी। और उसके बाद मैं इसको कंसोल कर रहा हूँ, कंसोल डॉट लॉग सम यहाँ पर कर दिया मैंने, ठीक है। ओके, लेट मी चेक, फिफ्टी में प्रिंट हो चुका है, ठीक है। अगर मैं यहाँ पर, अ, लेट लिख भी देता हूँ तो भी हमें हमारा जो है आंसर वो ठीक हो जाएगा फिफ्टी, ठीक है। अब मैं दूसरी मर्तबा सम का मेथड कॉल कर रहा हूँ और यहाँ पर मैं पास कर देता हूँ फोर्टी एंड फिफ्टी। अब मेरा देखो फर्स्ट टाइम सम का मेथड कॉल हुआ, ट्वेंटी एंड थर्टी पास हुआ, ए एंड बी में ट्वेंटी एंड थर्टी गया और सम में फिफ्टी जनरेट होके हमारा प्रिंट हो गया। दूसरी बार में दोबारा से सम का मेथड कॉल हुआ, फोर्टी एंड फिफ्टी, ए की वैल्यू फोर्टी बन गई, बी की वैल्यू फिफ्टी बन गई और हमारा सम जो है वो नाइन्टी कैलकुलेट होके प्रिंट हो जाएगा। अब देखते हैं फर्स्ट टाइम फिफ्टी प्रिंट होगा, देन हमारा नाइन्टी प्रिंट होगा। Reference error sum is not defined. Okay, sum का एस जो है वो कैपिटल है। मुझे एक सेकंड दे, मुझे अब्बू की कॉल आ रही है।
अच्छा जी, जैसे ही वो कॉल आई तो हमारा इंटरनेट ऑफ हो गया और हमारी कॉल जो है वो यहाँ से डिस्कनेक्ट हो गई। हमारा इंटरनेट 50 और 90 हमारी स्क्रीन पर प्रिंट हो चुके हैं। मुझे एक बार बता दीजिएगा मेरी आवाज़ आ रही है सबको क्लियर? सुम बुकमुम उमियम।
यस आ रही है।
ठीक है जी, माशाल्लाह जी, आ रही है कुछ लोगों को, सबको आ रही है। ठीक है, 50 और 90 हमारा प्रिंट हो गया। दैट्स मीन कि हमारे दोनों, अ, हमने दो बार अपने फंक्शन को कॉल किया और डिफरेंट आर्गूमेंट पास किए, तो हमारा ये आर्गूमेंट्स इन पैरामीटर्स में स्टोर हो गए और इनके थ्रू हमने यूज कर लिया इसको यहाँ पर, ठीक है। और सम कैलकुलेट करके हमने कंसोल में प्रिंट करवा दिया, ठीक है। अब ऐसा भी हो सकता है कि मैं यहाँ पर कंसोल ना करवाऊँ, ठीक है, और यहाँ से मैं अपने जो मेथड, इसको मेथड भी बोलते हैं, फंक्शन भी बोलते हैं, और ये इस फंक्शन से मैं वैल्यू को रिटर्न करवाऊँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर रिटर्न करवा रहा हूँ वैल्यू को, R A T U return, और मैं सम को रिटर्न करवा देता हूँ। मतलब जो भी वैल्यू हमारी कैलकुलेट हुई, मैं चाह रहा हूँ कि यहाँ इस मेथड से वो रिटर्न हो जाए, ठीक है। अब हमेशा रिटर्न का मतलब क्या है? ये एक पॉइंट है स्टार्टिंग पॉइंट, ये है एंडिंग पॉइंट। एक चीज यहाँ स्टार्टिंग पॉइंट से एंडिंग पॉइंट पे पहुंची, तो रिटर्न का मतलब क्या होगा कि इस एंडिंग पॉइंट से वापस वो स्टार्टिंग पॉइंट पे पहुंचे, ऐसा ही है ना। तो बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर यही चीज है कि जब हमारा फंक्शन यहाँ से कॉल हुआ और कॉल हमारी यहाँ पर गई जहाँ पे वो डिफाइंड था, ठीक है। अब यहाँ पर वो डिफाइंड था, यहाँ पर जो भी हमने सम की वैल्यू कैलकुलेट की वो हमने यहाँ से रिटर्न करवा दी इस मेथड से। तो मेथड से जो भी चीज़ रिटर्न होती है वो वहीं पे रिटर्न होती है जहां से वो कॉल किया गया था, मेथड जहां से कॉल किया हुआ था, फंक्शन जहां से कॉल किया था। जैसे मैंने स्टार्टिंग और एंडिंग पॉइंट का बताया कि स्टार्टिंग पॉइंट से आप एंडिंग पॉइंट पे पहुंचे तो रिटर्न होने का मतलब यही होगा कि एंडिंग पॉइंट से आप वापस स्टार्टिंग पॉइंट पे पहुंचो, ठीक है। तो रिटर्न जो भी चीज़, मेथड जो भी चीज़ रिटर्न करेगा वो वहीं पे रिटर्न होगी जहां से वो कॉल हुआ था। मतलब क्या हुआ, जब भी मेथड ने सम की वैल्यू रिटर्न की, मैंने जब 20 और 30 पास किया तो सम में 50 जनरेट हो गया, सम जो है वो कैलकुलेट हो गया 50। अब उस 50 को हमने रिटर्न करवाया। अब जब भी वो रिटर्न हुआ तो इस पूरी की पूरी जो, अ, सम इंटू ट्वेंटी कॉमा थर्टी इसकी जगह पे 50 बन गया, ठीक है। अब इसकी वैल्यू को हमने गेट करना है, तो मैं इसको यहाँ पर एक वेरिएबल में स्टोर करवा देता हूँ, like, uh, let S equal to जो है मैंने ये वैल्यू गेट कर ली सम की। और इसी तरह से जब मेरा मेथड दोबारा से कॉल होगा तब मैं टी नाम का एक वेरिएबल ले लेता हूँ और इसमें स्टोर करवा लेता हूँ, ठीक है। अब मैं यहाँ पर अगर कंसोल करता हूँ, हम इसको यहीं पर नीचे भी कंसोल कर सकते हैं, लाइक मैंने यहाँ पर किया कंसोल डॉट लॉग में एस प्रिंट करवा दिया, ठीक है। और दूसरा हमने, दूसरा हमने यहाँ पर कंसोल करवा दिया डायरेक्ट, ठीक है, इसको मैं कंसोल करवा देता हूँ, कंसोल डॉट लॉग, और यहाँ से स्टार्टिंग ब्रैकेट और ये एंडिंग ब्रैकेट एंड पे, ये चीज़। मतलब ये हुआ कि सम का मेथड कॉल हुआ और जो भी मेरी वैल्यू यहाँ से रिटर्न हुई उसी जगह पे ही मैंने कंसोल कर दिया। अब देखो पहला मेथड मेरा कॉल हुआ और इसने 50 रिटर्न कर दिया, मैं यहाँ पर लिख देता हूँ 50, ठीक है। फिर मेरा दूसरा मेथड कॉल हुआ, सीक्वेंस वाइज हम इसको रन कर रहे हैं। जब भी इसने 50 रिटर्न किया उसके बाद हमारा दूसरा मेथड कॉल हो रहा है। दूसरे मेथड ने क्या रिटर्न करवाया, 90, और इस 90 को हमने प्रिंट करवा दिया। अभी हमने 50 को रिटर्न प्रिंट नहीं करवाया, हमने अभी तक सिर्फ 90 को प्रिंट करवाया है। अगर हम यहाँ पर प्रिंट करवा देते तो पहले हमारा 50 प्रिंट होता, अभी हमारा पहले 90 प्रिंट हुआ कंसोल के अंदर, फिर हमारा 50 प्रिंट होगा। ऐसे ही है, लेट मी चेक। ओके, पहले 90 प्रिंट हुआ फिर 50 प्रिंट हुआ, ठीक है। तो ये हमारा कुछ सीक्वेंस था। तो ये हमारा फंक्शन है, ठीक है। फंक्शन इस तरह से वर्क कर रहा होता है। आई होप सो कि फंक्शन की आपको समझ आई होगी। कोई कंफ्यूजन है इसमें तो पूछ लें। हमने फंक्शन पढ़ा, सिंपल फंक्शन कि उसका सिंटैक्स किस तरह से होता है, फिर हमने उसको एज अ आर्गुमेंट पढ़ा कि हम किस तरह से आर्गुमेंट भेज सकते हैं। हम एक आर्गुमेंट भी भेज सकते हैं, दो आर्गुमेंट भी भेज सकते हैं, तीन भी भेज सकते हैं, चार भी, जितने मर्जी आर्गुमेंट भेजो भेज सकते हो, ठीक है। ऐसा, ऐसा नहीं हो सकता कि यहाँ पर जब मैं फर्स्ट टाइम सम को कॉल कर रहा था तो मैंने एक आर्गुमेंट भेजा, जब मैं दूसरी बार कॉल कर रहा था तो मैंने दो आर्गुमेंट भेजे, ऐसा मैं नहीं कर सकता, ठीक है। क्यों? क्योंकि जहाँ पे मैंने फंक्शन को डिफाइन किया हुआ है वहाँ पे मुझे आर्गुमेंट भी तो लेने हैं ना, पैरामीटर्स लेने हैं, ठीक है। अगर मेरे दो यहाँ से वेरिएबल पास हो रहे हैं तो मुझे यहाँ पर दो आर्गुमेंट बनाने पड़ेंगे, ठीक है। अगर यहाँ पर एक आर्गुमेंट पास हो रहा है तो फिर मुझे यहाँ पर एक आर्गुमेंट बनाना पड़ेगा। हाँ, ये हो सकता है कि ये फंक्शन जैसे मैंने दो आर्गुमेंट के लिए बनाया है, सेम वैसे ही अगर मैं एक आर्गुमेंट के लिए सेपरेटली बना देता हूँ, ठीक है। लाइक यहाँ पर मैं ए यूज कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ सम इक्वल टू ए, मतलब ए की जो वैल्यू थी वो मैंने सम को असाइन कर दी और वही चीज़ वैल्यू में रिटर्न करवा दी, तो ये हो सकता है। अब जब मैंने ट्वेंटी यहाँ से पास किया तो अब मेरा कौन सा मेथड कॉल होगा, मुझे कौन बताएगा? सर काइंडली रिटर्न को रिपीट कर दें, ठीक है मैं रिपीट कर देता हूँ। अब यार आ, मैं मैं पहले रिटर्न को रिपीट करता हूँ फिर इस पॉइंट पे आता हूँ। देखो मैंने बताया कि जब भी हमारा मेथड, मैं यार इस तरह से आपको बताता हूँ, ये मैं पेंट को ओपन कर लेता हूँ। ये था एक, ये है जी एक स्टार्टिंग पॉइंट, ये है जी एक एंडिंग पॉइंट, ठीक है। यहाँ से मैं इसको स्टार्ट कर रहा हूँ, ये चीज़ यहाँ से जा रही है और इधर पहुँच गई, ठीक है। अब रिटर्न का मतलब क्या हुआ, ए पॉइंट से, मतलब इसका नाम मैंने रख दिया ए, ठीक है, इसका नाम मैंने रख दिया बी।
ए जो जगह थी, ए वाले बॉक्स से कोई चीज बी वाले बॉक्स में गई है, तो रिटर्न का मतलब क्या होगा कि बी वाले बॉक्स से वो वापस ए वाले बॉक्स में आए, ठीक है। अगर वो बी वाले बॉक्स से वापस ए वाले बॉक्स में आ रही है तो मतलब वो चीज़ रिटर्न हो रही है, ठीक है। तो जहां से वो चीज़ गई थी अगर उसी पॉइंट पे वो वापस आ जाती है तो इसका मतलब वो चीज़ रिटर्न हो गई, ठीक है। तो सेम वैसे ही फंक्शन को जहां से हमने कॉल किया था, जब वो फंक्शन वहीं पे कुछ ना कुछ रिटर्न कर रहा है, भेज रहा है, तो इसका मतलब वो फंक्शन कुछ ना कुछ रिटर्न कर रहा है। ये हमारा फंक्शन था, इस फंक्शन को यहाँ से हमने किया कॉल, ठीक है, यहाँ से हमने किया कॉल। जब मैंने इसको कॉल किया, यहाँ से कॉल हो रहा था, जब भी वो कुछ रिटर्न करेगा तो इसका मतलब वो जहां से कॉल हुआ था वहीं पे वो चीज़ रिटर्न हो जाएगी। अब जब भी वो रिटर्न करेगा ना तो इस वाली जगह पे वो चीज़ आ जाएगी। अब इसको हम एक वेरिएबल में स्टोर करवा देते हैं कि जो भी चीज़ रिटर्न हुई उसको गेट करो इस वेरिएबल के अंदर और इसको आगे यूज कर लो, जैसे मर्जी आप यूज करो, करना चाहो, ठीक है। समझ आई है मेरी बात की? यार काइंडली अपना माइक अनम्यूट कर दिया करें यार, टेक्स्ट करते रहते हैं फिर आपको टाइम लगता है टेक्स्ट करने में, मुझे फिर टाइम लगता है उसको रीड करने में, तो टाइम को बचाया करो यार। कुछ नहीं होता, आपकी आवाज़ इतनी बुरी नहीं है कि वो हो जाएगा, कुछ लोग सुन के ये कहेंगे कि यार इतनी बुरी आवाज़, ऐसा कुछ भी नहीं होता, ठीक है, टेंशन नहीं लेनी होती यार। <laughs> अच्छा, तो हमने जब भी कोई रिटर्न किया, रिटर्न ये थी यार, रिटर्न हमारा कंप्लीट हो गया। उसके बाद मैंने आपको एक चीज़ और बताई कि ऐसा पॉसिबल नहीं हो सकता कि पहली मरतबा जब आपने फंक्शन को कॉल किया तब आपने एक आर्गूमेंट पास कर दिया, दूसरी बार जब आपने कॉल किया तो दो आर्गूमेंट पास कर दिए, ऐसा नहीं कर सकते। हाँ, अगर आप ऐसा करते हैं तो फिर आपको फंक्शन को अलहदा अलहदा डिफाइन करना पड़ेगा। लाइक एक आर्गूमेंट के साथ आपको अलहदा से डिफाइन करना पड़ेगा, दूसरे आर्गूमेंट के साथ आपको दो आर्गूमेंट के साथ दोबारा से डिफाइन करना पड़ेगा। यहाँ पर देखो हमने दो आर्गूमेंट के साथ फंक्शन को डिफाइन किया हुआ है। तो let me go back, no no, मैंने एक आर्गूमेंट के साथ किया, दो आर्गूमेंट के साथ जैसे डिफाइन किया हुआ है, मैं दोबारा से ही कर लेता हूँ, एक आर्गूमेंट के साथ डिफाइन कर देता हूँ और यहाँ पर दूसरा आर्गूमेंट यहाँ से ख़त्म कर देता हूँ, और यहाँ से वही जो वैल्यू हमें गेट हुई, हमें ट्वेंटी गेट हुई ना, तो वही हमने वैल्यू सम को असाइन कर दी। अब सम की वैल्यू ट्वेंटी हो गई और वही चीज़ हमने यहाँ से रिटर्न कर दी। अब जब हमारा एक आर्गूमेंट पास हो रहा है, मैं ट्वेंटी रिमूव करके फोर्टी कर देता हूँ, फोर्टी जब हमारा पहला मेथड कॉल हुआ तो अब मेरा देखो ये वाला मेथड कॉल होगा, जब मैंने दूसरी बार कॉल किया तो ये मेरा ये वाला मेथड कॉल होगा, फर्स्ट वन, ठीक है। तो अब मैंने इसको कॉल किया और फोर्टी मैंने पास कर दिया एज अ आर्गूमेंट, तो वो हमारे ए के अंदर स्टोर हो गया और वही चीज़ हमने सम को असाइन कर दी, तो सम की वैल्यू हो गई फोर्टी और वही चीज़ हम रिटर्न कर रहे हैं। तो हमारे सम की वैल्यू फोर्टी थी तो वो हमने रिटर्न की, तो वो कहाँ पर सेव हो गई, एस के अंदर। तो एस के अंदर फोर्टी आ चुका है। अब जब हम कंसोल डॉट लॉग करेंगे तो आखिर वाली जो वैल्यू, दूसरी वैल्यू जो प्रिंट होगी वो होगी जी फोर्टी, ठीक है। और इसी तरह से जब ये मैं पास कर रहा हूँ जब मैं ये पास कर रहा हूँ फोर्टी और फिफ्टी, तब हमारा वही ऊपर वाला कॉल होगा, ये वाला। तो फोर्टी और फिफ्टी ए में जो स्टोर हो जाएंगे और सम के अंदर मैं वैल्यू फोर्टी प्लस फिफ्टी नाइन्टी कर दूंगा, तो यहाँ पर हमारा प्रिंट हो जाएगा जी नाइन्टी। सबसे पहले नाइन्टी प्रिंट होगा, देन हमारा फोर्टी प्रिंट होगा, क्योंकि पहले हमने इसको कंसोल किया हुआ है, देन हमने इसको कंसोल किया हुआ है। तो let me check what's the answer, forty forty. Okay जी, देखते हैं जी क्या प्रॉब्लम है। जब मैंने फोर्टी पास किया, फोर्टी और फिफ्टी होना तो नहीं चाहिए था। रिफ्रेश करते हैं ज़रा, फोर्टी फोर्टी हो रहा है। अच्छा ये तो ठीक है, ये तो फोर्टी हो गया, मतलब पहला भी हमारा ये फोर्टी प्रिंट करवा रहा है। तो हमने सम का मेथड कॉल किया और उसके अंदर फोर्टी और फिफ्टी दो आर्गूमेंट पास कर दिए, तो उसको ये यहाँ से पिक कर रहा है। क्यों? अगर मैं इसका ट्वेंटी पास करता हूँ तो ट्वेंटी और फोर्टी ठीक है, ये इसी के अंदर ही आर्गूमेंट भेज रहा है। अच्छा एक्चुअली में इसको ऐसा ऐसे शायद इसका लॉजिक इस तरह से हो, चलें ये बेसिकली पता है क्या कर रहा है, ये सम का मेथड ढूंढ रहा है, ठीक है, ये आर्गुमेंट्स की तरफ नहीं जा रहा, ठीक है। ये सी प्लस प्लस में इस तरह से होता था, बट JavaScript में इस तरह से नहीं हो रहा। ये पता है क्या कर रहा है, जैसे ही ये ऊपर जाएगा ना, इसको हमने कहा कि सम का मेथड कॉल करो, ये ऊपर जाएगा सम का मेथड ढूंढेगा। ओवरलोडिंग ओवरराइडिंग वाला कंसेप्ट है ऊप से, आ, हाँ है, बट यहाँ पर वो कंसेप्ट जो है वो यूज़ नहीं कर रहा, ठीक है। हमने यहाँ पर सम को कॉल किया है, ठीक है, और हमने दो आर्गुमेंट पास कर दिया। अब ये ऊपर गया और सम का मेथड इसने ढूंढा, जैसे ही इसको सम का मेथड मिला उसने उसी को यूज कर लिया, ऊपर गया ही नहीं वो, ठीक है। कंपाइल किस तरह से होता है, ये लाइन ऑफ कोड कंपाइल होती है, नीचे आई तो इसने सम का मेथड यहाँ से हमने कॉल कर दिया, तो ये ऊपर जाएगा, इस लाइन में ढूंढेगा, इसको सम का मेथड मिला नहीं, ऊपर गया, जहां पर इसको सम का मेथड डिफाइंड मिला ना उसी को इसने पिक कर लिया, ऊपर गया ही नहीं ये, ठीक है। अगर मैं फर्ज करता हूँ इसको बाद में करता हूँ डिफाइन और इसको पहले कर देता हूँ, अब देखो नीचे से जाएगा ना तो इसको ये वाला मेथड मिलेगा, ठीक है। अब ये, अब इसके लिए फोर्टी उठाएगा, अब इसको बी की वैल्यू मेरे ख्याल में मिलेगा ही नहीं। हाँ देखो यहाँ पर ये एन ए एन प्रिंट करवा रहा है, ठीक है, क्योंकि इसको बी की वैल्यू ही नहीं मिली। सम को, सम की वैल्यू हम किस तरह से कैलकुलेट कर सकते हैं, ए प्लस बी, मतलब ऐसे समझ लो जो पहला मेथड होगा ना वो इसी को पिक करेगा, दूसरे मेथड की तरफ जाएगा ही नहीं, हम इसको रिमूव भी कर सकते हैं, ठीक है। तो जब हमने इसको कॉल किया और हमने फोर्टी पास किया तो ये फोर्टी ए के अंदर गया और बी की वैल्यू मिली ही नहीं, मतलब बी इनिशलाइज ही नहीं हुआ हमारा। तो सम के अंदर ए प्लस बी करना था तो बी की वैल्यू है ही नहीं, तो इसलिए उसने एन ए एन जो है ना यहाँ पर जनरेट करके हमें दे दिया, नॉट अ नंबर, ठीक है, नॉट अ नंबर होता है हमारे पास एन ए एन, ठीक है। तो एन ए एन हमारा मतलब सम जो है वो कोई नंबर है ही नहीं, क्योंकि ए की वैल्यू है हमारे पास बट बी की वैल्यू ही नहीं है। इसी तरह से जब हमें ट्वेंटी और फिफ्टी मिला तो इसने सेवेंटी प्रिंट करवा दिया, ठीक है। तो ये इस तरह से हमारा फंक्शन का टॉपिक था। I think.